हेलो फ्रेंड्स, मैं बलराम दास और आप लोग देख रहे हैं RAM ELECTRONICS. तो आज एक नया वीडियो लेकर हाजिर हूँ जो कि मेरे पास Samsung का फ्लैट ऑन टीवी है, ठीक है गाइस। तो इस पर हमारा जो की है स्क्रीन जो है वो मतलब नहीं आ रहा है, बिल्कुल भी ब्लैक स्क्रीन है और इसमें से आवाज़ आ रहा है। उसका सामने जब हम टीवी को ऑन करते हैं तो इसमें से आवाज़ आते हैं, ठीक है, मतलब टिक टिक करके आवाज़ आता है। तो इसका कारण क्या हो सकता है, उसका कारण भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा और आपको सोल्यूशन भी बताऊंगा और क्या करना है वो भी बताऊंगा, ठीक है। तो मेरे चैनल को आप लोगों ने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया उन लोगों को बहुत धन्यवाद, ठीक है। और इस वीडियो में आपको कंप्लीट बताऊंगा, ठीक है। तो Samsung टीवी है, फ्लैट ऑन टीवी है, आपका ऑन नहीं हो रहा है, आप समझ लीजिए, ठीक है। तो इसमें किस तरह से ऑन करेंगे हम, तो चलिए स्टेप बाय स्टेप दिखाता हूँ, ठीक है। तो गाइस यह है हमारा Samsung टीवी, ठीक है। तो इसमें जो फॉल्ट है हमारा योक, मेन प्रॉब्लम इसका योक था, ठीक है, जो कि योक है, हमने योक इसको नया लगा दिया हो फिलहाल। इसका कौन सा वाला योक था ये भी बता रहा हूँ। इसका ये वाला योक था जो ऑलरेडी रिपेयर हो चुका है, देख सकते हैं ऑलरेडी ये रिपेयर हो चुका है। तो इसका कारण क्या होता है, अगर ज़्यादा रिपेयरिंग करेंगे आप तो इसका चल तो जाएगा, लेकिन आपका क्या होगा कुछ ही दिनों में ये वापस ख़राब हो जाएगा, ठीक है। तो इसको ऑलरेडी रिपेयर कर चुका है, तो इसको हमने रिप्लेस कर दिया हूँ। तो इसके साथ में आपका क्या ख़राब होगा, आपका अगर ये डेड हो जाता है टीवी तो आपका इसके साथ में क्या ख़राब होगा, यह ख़राब होगा। उसके साथ में ये स्विचिंग का जो मॉसफेट है ये ख़राब होगा, वन एट जीरो थ्री कोई भी हो सकता है स्विचिंग के लिए यहाँ पर। तो मैंने क्या किया, अभी ये बिल्कुल ही डेड था, आवाज़ आ रहा था अंदर से, तो हमारा पास ये योक ख़राब था जो कि मैंने सेम टू सेम योक लगाया हूँ। और मार्केट में कौन सा योक मिलता है वो भी मैं, वो भी मैं दिखाऊंगा, ठीक है। तो इसके साथ में ये ख़राब हुआ, जो कि ये स्विचिंग का ट्रांजिस्टर यहाँ पर लगा हुआ था, और ये नया यूजर के लिए मैं बता रहा हूँ। और आपको योक के साथ आपको इस प्रकार से आता है, जो कि मैंने इसको काट दिया हूँ, आपको दिखाऊंगा। इसको खोल लेता हूँ पहले एक बार। तो हमारे पास जो योक है ये वाला था, हमारे पास जो योक है ये एल्युमिनियम कॉयल है यहाँ पर, और ये वाला कॉपर कॉयल है, ठीक है। तो ये वाला ओरिजिनल था और ये हमने मार्केट से लगाया, लेकिन इसको आप लगाते समय आपका योक जो है वो परफेक्ट काम करेगा या नहीं करेगा, इस वीडियो में आप लोग देखेंगे। अगर परफेक्ट काम करता है तो ये बेहतरीन योक के माध्यम से माना जाएगा, क्योंकि कोई कोई योक लगाने के बाद क्या होता है, अलग अलग डिफरेंस का कलर फैचिंग करना पड़ता है, लेकिन इसमें चेक करेंगे हम, आप लोग मेरे साथ बने रहें। तो इसके साथ में जो इसका मॉडल नंबर जो है आपको देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है, और इस पर जो कॉयल दिया गया है बाहर, ये वर्टिकल सेक्शन का जो कॉयल है ये ऊपर की, और इस पर देख सकते हैं ज़्यादा कॉयल दिया नहीं गया, ये भी लगभग कम ही है और इसको भी उतना ही है। तो हमारा ख्याल से परफेक्ट आना चाहिए, लेकिन लगाने का कंप्लीट स्विचिंग करने के बाद हम इसमें पता चलेंगे। तो ये जो सॉकेट है ये एक साथ में अटैच आता है, जो मैंने कि इसको काट दिया हो बीच में से सिंगल सिंगल यहाँ पर यूज़ करने के लिए। तो इसको हम बिठा देता हूँ यहाँ पर इस कॉयल को, और हम इसको इधर लगा देता हूँ। रेड वाला को इधर सबसे इधर ऊपर, उसके साथ में होगा ब्लू, दो हॉरिजॉन्टल सेक्शन का है और ये दो वर्टिकल सेक्शन का है। तो हम इस तरह से इसको बिठा देता हूँ, और हमारा साथ में यह इसको भी लगा देता हूँ। इसको अगर नहीं लगाएंगे तो आपका कलर फिचिंग आएगा इसके साथ में भी। तो हमने इसको लगा दी। तो हमारे साथ में ये ट्रांजिस्टर का जो है स्विचिंग का, ये ट्रांजिस्टर खराब था और हमारा योक खराब था। इन दोनों को चेंज करने के बाद हम इसको पावर दे रहे हैं। इसको दे दिया अभी मैंने पावर, ऑलरेडी ऑन हो चुका है हमारा टीवी, स्विचिंग ले चुका है। अब हम इसमें देखेंगे सामने ये आ चुका है, और यहाँ का स्क्रीन मैं आपको ग्लास में दिखा रहा हूँ। तो देख सकते हैं पूरा स्क्रीन जो है हमारा आ रहा है, ग्लास में मैं दिखा रहा हूँ।
तो गाइस आप देख सकते हैं इसमें यह जो योक है ये परफेक्ट काम किया है और जो इसका हाइट वगैरह है वो भी सही से आ रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप इस योक को यूज़ कर सकते हो और ये योक प्रॉपर काम कर रहा है, ठीक है। तो आज का वीडियो यहाँ पर यूज़ करते हैं, आज का वीडियो यहाँ पर ही ख़त्म करता हूँ, ठीक है। और आप लोग मेरे चैनल को जो लोग नए हैं जरूर सब्सक्राइब कर लिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें, ठीक है गाइस। तो वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं आपको सबका साथ में। तो इसका जो एस टी का नंबर है यहाँ पर आपको मेंशन होगा, इसका एस टी का नंबर fourteen nine double zero one इसका एस टी का नंबर है fourteen nine double zero one, ठीक है। तो बस हो गया।